Bhai Behan पढ़ाने जा रही हूँ, उसके लिए आप पृष्ठ संख्या 79 खोलिए। तो देखो, कहानी शुरुआत होती है, कहानी की शुरुआत नाटी इमली का भरत मिलाप से होता है। आज नाटी इमली का भरत मिलाप है। बाबू जयराम दास जी अपने दोनों लड़के लड़की को लेकर मेला देखने को जा रहे हैं। तो बाबू जयराम दास जी जो हैं, अपने दोनों बच्चों को लेकर कहाँ जा रहे हैं? नाटी इमली में मेला देखने जा रहे हैं। दोनों Bhai Behan पिता के दोनों हाथ पकड़कर बड़ी खुशी के साथ जा रहे थे। भाई का नाम शायद जो कुछ हो, पर रंग खूब गोरा होने से उसे सब लोग साहब कहकर पुकारते थे। तो सभी क्या है, आ, जो मझला बेटा है उसको साहब कहकर पुकारते थे क्योंकि वो काफ़ी गोरा दिखता था। साहब की उम्र कोई ग्यारह साल की थी। अंडरलाइन कर लो, साहब की उम्र कितनी थी? ग्यारह साल की थी। पर बहन की उम्र कोई छः सात वर्ष की होगी। बहन छोटी है सबसे, इसलिए क्या है, उसकी उम्र क्या है, छः सात साल की है। उसका नाम क्या है? सुंदर देई। तो बहन का नाम है सुंदर देई, पर लोग प्यार से उसे सुंदरिया कहा करते थे। तो भाई को क्या है, साहब कहकर पुकारते थे और बहन को सुंदरिया कहकर पुकारते थे। एक आने की पूंजी लेकर, तो सुंदरिया के पास एक आना था, एक आने की पूंजी लेकर सुंदरिया मेले मेला देखने चली थी। उसी के भरोसे जो चीज़ देखती थी उस पर टूट पड़ती थी। तो वो क्या है, एक आना मतलब उस उस हिसाब से मतलब क्या था, उसके पास चार पांच पैसे ही थे। तो वो क्या, जो भी खिलौना देखती थी उसी पर टूट पड़ती थी, मुझे ये चाहिए, मुझे वो खिलौना चाहिए। तो सब कुछ वो खरीदना चाहती थी। मेले में जितने भी खिलौने सबको खरीदना चाहती थी। उसके इस भोलेपन पर साहब बेचारे को बड़ी हंसी आ जाती थी। साहब थोड़े बड़े थे तो उनको मालूम है कि एक आने की पूंजी से इतना कुछ नहीं खरीदा जा सकता, इसीलिए क्या है, साहब को बड़ी हंसी आ जाती थी। जब सुंदर दस बारह चीज़ों का नाम लेकर कहने लगे, अभी दस बारह चीज़ों का नाम ले लेती, मैं ये खरीदूंगी वो खरीदूंगी, जितने भी उसे सामान दिखते हैं, तब क्या है, साहब उसे कहते हैं मैं यह मोल लूँगी वह मोल लूँगी कहते हैं। तब साहब ने कहा, वाह जी, तुम्हारे पास तो तीन चार पैसे कुल हैं, सिर्फ तीन चार पैसे हैं, तुम इतनी चीज़ चीज़ें क्या है, तुम इतनी चीज़ें कैसे ले सकते हो भला, ये तीन चार पैसे से इतने सारे सामान कैसे खरीद सकती हो। मेरे पास बहुत से पैसे, साहब के पास ज़्यादा पैसे थे इसलिए वह कहता है मेरे पास बहुत पैसे हैं, मैं बहुत कुछ खरीद सकता हूँ, मैं सब कुछ खरीद सकता हूँ क्योंकि मेरे पास ज़्यादा पैसे, मैं केला खरीद सकता हूँ, नारंगी खरीद सकता हूँ, अमरूद खरीद सकता हूँ, रेवड़ी, नान खताई वगैरह तरह तरह की चीज़ें मैं खरीद सकता हूँ।
सुंदर पर साहब की इस बात का कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा। पर सुंदर पर क्या है, इस बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि सुंदर की जो माँ है वह प्रायः उससे कहा करती थी, उसे क्या कहती थी, बेटी तुम भैया से छोटी हो ना, तो तुम क्या हो, भैया से छोटी हो, इसीलिए तुम्हें क्या है, कम हिस्सा मिलेगा, तुम्हें सब चीज़ में भैया से कमती हिस्सा लेनी हो चाहिए। तो माँ ने उसे क्या समझाया था, जो छोटी है इसीलिए छोटे को कम हिस्सा मिलना चाहिए। माँ की यह बात सुंदर हमेशा ध्यान में रखती। तो माँ की जो बात थी कि वह छोटी है और छोटे होने के कारण उसे कम हिस्सा मिलेगा, यह बात जो है उसके दिमाग में एकदम से बैठ जाती है। और उसे यह भी दृढ़ विश्वास था, तो उसे यह भी विश्वास था कि मैं चार ही पैसे में सब कुछ मोल सकती हूँ। वो छोटी थी, उसको इतनी समझ नहीं थी, पर उसका भी जिद था, वह यही सोचती थी कि वह चार पैसे में सब कुछ मोल लेगी, मतलब चार पैसे में वह सब कुछ खरीद लेगी, जो कि संभव नहीं था। वो छोटी बच्ची है, उसका दिमाग उसके जैसा चलता है। तो अब इस सब कारणों से साहब को हौसला पूरा ना हुआ। अब जब साहब कहता है, उसे समझाता है, भाई चार पैसे में चार ही चीज़ें आएंगी, इतने सारे सामान नहीं खरीद पाएगी, तो फिर भी क्या है, वह उसे समझा नहीं पाता। अब इससे क्या है, जिसके हृदय में संतोष है उसी ने सब कुछ भर पाया। साहब को सब है और मेरा कुछ नहीं है, यह बात उसे कभी दुख नहीं दे सकती। क्या है, साहब के पास ज़्यादा पैसे हैं, मेरे पास कम है, ये बात लेकर क्या है, उसको थोड़ा भी दुख नहीं होता था। किसको? हमारी जो छोटी, उसकी जो छोटी बहन सुंदरिया है, उसे बिल्कुल दुख नहीं होता था। अच्छा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक लाइन है, निज अवस्था में संतुष्ट रहना और उसी के अनुसार चलना बुद्धिमानों का काम है। तो निज अवस्था में हमेशा संतुष्ट रहना, ये लेखिका का कथन है। लेखिका कहती है कि निज अवस्था में हमेशा क्या है, अपने तुम जिस अवस्था में हो उसी अवस्था में क्या है, तुम्हें संतुष्ट रहना चाहिए, ज़्यादा आशा नहीं करना चाहिए। अगर तुम ज़्यादा आशा करोगे तो क्या तुम्ही को तकलीफ होगी। तो यहाँ पर लेखिका कहती है, कौन है लेखिका? बंग महिला यानी राजेंद्र बाला घोष। तो उनका विचार है कि निज अवस्था में यदि तुम संतुष्ट रहते हो तो तुम्हें बुरा नहीं लगेगा। हर बुद्धिमान क्या करता है, बुद्धिमान व्यक्ति अपने अनुसार चलता है।
आगे सुनो, आशा करते हैं यहाँ तक समझ में आया होगा। नेक्स्ट पैराग्राफ देखो। साहब जो है, सुंदर की मूर्खता, साहब सुंदर की मूर्खता की बातें पिता से कहने लगा। Bhai Behan की बातें हो रही है। साहब जब देखा कि वह नहीं समझा पा रहा है बहन को तो वह अपने पिताजी से कहने लगा। वह बेचारे साहब के मतलब को ना समझकर बोले, हाँ बेटा, पहले मेला देख लो, पहले मेला देख लेते हैं, उसके बाद जिसको जो खरीदना है खरीद लेंगे, चलो चलो। पिताजी भी उतना इम्पोर्टेंस नहीं देते, फिर लौटते वक्त सब ले लेंगे। लाचार होकर साहब मदरसे की मौलवी जी की तरह अथवा स्कूल के नीचे दर्जे के मास्टर की भांति बहन को समझाने लगे। जब देखा कि पिताजी भी उसे कुछ नहीं समझा रहे हैं तो लाचार होकर क्या करते, वो मौलवी की तरह, मतलब मदरसे के मौलवी की तरह या निचले दर्जे के जो टीचर होते, मतलब प्राइमरी छोटे बच्चों के जो टीचर होते, उनकी तरह साहब अपने बहन को समझाने लगा। आ, सुंदर का चार पैसा अपने हाथ में लेगा। सुंदर के पास चार पैसे थे कुल, तो वो चार पैसे अपने हाथ में लेता है। एक एक चीज़ का नाम कहता हुआ एक एक पैसा सुंदर को देकर बोला। एक एक चीज़ लेता है और पैसा क्या है, सुंदर को देता रहता है और नाम बोलता रहता है। लो हो ना गया, चार पैसे में चार ही चीज़ें मिलेंगी कि ज़्यादा, तो चार पैसे में कितने, चार ही चीज़ें आई ना। फिर साहब क्या करता है, अपना सब पैसा एक हाथ में लेकर एक एक चीज़ के नाम से दूसरे हाथ पर रखता गया और उसके पास जो पैसा था उससे क्या है, एक एक चीज़ का नाम लेता है और हाथ में रखता गया। बोला, देखो मैं तो जब सब चीज़ें खरीद सकूँगा, देखो मैं सारी चीज़ें खरीद सकूँगा, तुम नहीं कर खरीद पाओगी। तब बेचारी सुंदर देई बड़े भोलेपन से भाई के मुंह की ओर ताकती हुई बोली। तब उसे बुरा लगा और क्या है, भाई के मुंह के ऊपर ताक कर बोलती है, तो क्या उसमें से थोड़ा मुझे भी ना दोगे भैया? तो खिलौने में से, मतलब तुम जो खरीदोगे तो उसमें से थोड़ा मुझे नहीं दोगे क्या, अकेले अकेले ही खाओगे? सुंदर की इस बात पर साहब को लज्जित होना पड़ा। इसको आप लोग अंडरलाइन कर लेंगे। सुंदर की इस बात पर क्या है, साहब को लज्जित होना पड़ा। किस बात पर साहब को लज्जित होना पड़ा, यह इंपॉर्टेंट है। मेला ले देखने के बाद सभी क्या करते हैं, निज इच्छा अनुसार चीज़ें लेकर सब अपनी अपनी चीज़ें खरीदते हैं। खरीद कर दोनों Bhai Behan पिता के संग घर लौट आए। फिर दोनों Bhai Behan क्या करते हैं, अपने घर लौट आते हैं। तो अपने उन्हें जो जिसको जो पसंद था उस पसंददार चीज़ों को वे लोग खरीदते हैं और ख़रीद कर अपने अपने घर लौट आते हैं। आशा करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। बाकी मैं आपको Part-3 में समझाऊंगी। धन्यवाद।